Hello and welcome to CINE TUBE HINDI. Peaky blinders season 6 का एपिसोड 6 आज आ चुका है और दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि ये फिनाले एपिसोड है इस सीरीज़ का। यहाँ पर ये सीरीज़ पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। अगर आप लोगों ने ये एपिसोड अभी तक नहीं देखा है तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही एपिसोड पूरी तरह से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। लेकिन आप लोगों को बता दूं कि इससे पहले मैंने पूरे पांचों एपिसोड एक्सप्लेन कर दिए है। अगर आप लोगों ने वो पांचों एपिसोड नहीं देखे हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनकी लिंक डाल दिया, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हैं। खैर अब बढ़ते हैं इस एपिसोड की तरफ और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये एपिसोड पूरी तरह से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग ने मेरे इतने सारे वीडियोस देखा है, उसे पसंद भी किया, लेकिन आप लोग चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं करते। आप लोग ये, ये फोटो देखो, इसमें सिर्फ 2% लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है। गाइस प्लीज़ यार, कम से कम 5% या 10% लोग तो चैनल को सब्सक्राइब करो। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो मुझे खुशी मिलती है, फिर मैं ऐसे और भी वीडियोस बनाता हूँ। यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस। खैर चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और देखते हैं कि आज के इस एपिसोड में क्या हुआ था। लेकिन हम पहले देखेंगे कि पिछले एपिसोड में क्या हुआ था। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जैक नेल्सन ने Peaky blinders के एक आदमी जिसका नाम जिमी होता है उसे अपना खबरी बना लेता है, उसे डराता और धमकाता और कहता है कि आज से यहाँ पर जो भी कुछ होगा तुम मुझे उसकी खबर दोगे, क्योंकि ये लोग आर्थर शेल्बी को मरवाना चाहते थे। फिर इसके बाद टॉमी और नेल्सन के बीच में एक मीटिंग होती है जहां हमें पता चलता है कि टॉमी कनाडा जाने वाला है अपनी डील पूरी करने के लिए और ढेर सारे पैसे लाने के लिए। इसके बाद हमें पता चलता है कि नेल्सन असल में माइकल के ज़रिए कनाडा में ही टॉमी का मर्डर करवाना चाहता है। फिर हम देखते हैं कि माइकल जो जेल में बंद है उसे जेल से रिहा किया जा रहा है और उसका एक ही मकसद है, वो है कि जेल से निकलते ही टॉमी को मारना। अब आगे इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि माइकल जेल से निकल चुका है और उसका भी एक ही मकसद है। उसका मकसद यह है कि जेल से निकलने के बाद टॉमी शेल्बी को मारना, क्योंकि उसे अभी भी लगता है कि उसके मॉम की मौत टॉमी की वजह से हुई थी। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि लिजी अब टॉमी से परेशान हो चुकी है और वो टॉमी को छोड़कर हमेशा के लिए जाना चाहती है, क्योंकि इनकी बेटी रूबी की भी डेथ हो चुकी है और उसकी बेटी की डेथ होने के बाद भी टॉमी अभी भी सिर्फ बिजनेस की बातें ही करता है और टॉमी का किसी और औरत के साथ भी अफेयर चल रहा है। ये सब बातों की वजह से लिजी अपने बेटे चार्ल्स के साथ टॉमी को छोड़कर चली जाती है। लिजी के जाने के बाद टॉमी जब अपनी ऑफिस में आता है तो देखता है कि आर्थर उसके ऑफिस में बैठा है और पहले से ही वो टॉमी का इंतज़ार कर रहा है। और दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि आर्थर जब इसके ऑफिस में आता है तो आर्थर के हाथ लग जाता है टॉमी की बीमारी का एक्सरे। जैसे कि टॉमी को ट्यूबरकुलोमा है और अब वो सिर्फ 1.5 साल का ही मेहमान है, यानी 1.5 साल में टॉमी की डेथ हो जाएगी। ये सब बात आर्थर को पता चल जाती है और हम जानते हैं कि आर्थर कितना इमोशनल टाइप का बंदा है और जब इसे ये सब बात पता चल, पता चल जाती है तो टॉमी के सामने रोने लग जाता है। लेकिन टॉमी अपने बड़े भाई को समझाता है, कहता है कि हम जिस पेशे में हैं इस पेशे में हमें मौत आनी ही आनी है, अब वो चाहे बीमारी के नाम पे आए या गोली के नाम पे, क्या फ़र्क पड़ता है। टॉमी ऐसे ही बातें करके आर्थर को समझाता है, लेकिन आर्थर बहुत ही ज़्यादा रोता है।
फिर हम देखते हैं कि ये दोनों भाई एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं। हमें पता चलता है आज भी इन दोनों भाइयों के बीच प्यार कम नहीं हुआ है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि ये सीन बहुत ही ज़्यादा इमोशनल था। खैर, इसके बाद वाले सीन में हम देखते हैं कि टॉमी और आर्थर दोनों अपने बार में बैठकर एक फैमिली मीटिंग बुलाते हैं, जहाँ Peaky blinders प्राइवेट लिमिटेड के सारे मेंबर्स आते हैं वहाँ पर। यहाँ टॉमी इन लोगों को बताता है कि ये कनाडा जा रहा है अपनी एक डील के लिए, और जब ये कनाडा जाएगा तो ये चाहता है कि संडे के दिन यहाँ पर पार्टी हो और इनके सारे लोग जश्न मनाए। फिर इसी बीच में आर्थर कहता है कि संडे के दिन इसकी एनिवर्सरी है, इसलिए इन, इन लोगों के साथ ये जश्न नहीं मनाएगा, ये अपने बार में बैठकर अकेले दारू पिएगा। फिर यहाँ पर ये मीटिंग खत्म हो जाती है, हमें अगले सीन में दिखाया जाता है। अगले सीन में माइकल और जीना अपने घर पर बैठे होते हुए तभी जीना को कॉल आता है। दोस्तों ये कॉल कोई और नहीं बल्कि ये जिमी ही करता है, क्योंकि जिमी अब इन लोगों का खबरी होता है। जिमी जीना से बताता है कि संडे के दिन यहाँ पर पार्टी होगी और यहाँ पर टॉमी नहीं होगा, सिर्फ आर्थर अकेले होगा, इसलिए तुम आर्थर को यहाँ पर मार सकते हो। फिर हम देखते हैं कि फ़ोन रखने के बाद जीना और माइकल के बीच में यहाँ पर मर्डर की, यानी ये लोग आर्थर को मारने की प्लानिंग करते हैं, जहाँ माइकल बताता है कि आर्थर को मारने के लिए आईआरए के लोग जाएंगे और वहाँ पर पार्टी का, जहाँ पर आर्थर अकेले होगा, इसका ये लोग मौके का फ़ायदा उठाकर आर्थर को मार देंगे। और यहाँ फिर जीना बताती है कि जब आर्थर और टॉमी सब लोग मर जाएंगे तुम नए किंग बनोगे, यानी जीना चाहती थी कि टॉमी और आर्थर के मरने के बाद माइकल नया किंग बने। खैर, अगले सीन में संडे आ जाता है और हम देखते हैं कि Peaky blinders के सारे मेंबर एक घर में जमा होते हैं और इसी घर में फिन जिमी को लेकर आता है। यहाँ आप लोग को बता दूं कि जिमी और फिन को कुछ भी आइडिया नहीं होता है कि आज Peaky blinders के लोग इनके साथ क्या करने वाले थे। फिन भले इन लोगों का भाई है, लेकिन फिन बहुत ही ज़्यादा भोला होता है, वो इन लोगों की तरह बिल्कुल भी नहीं होता। खैर, ड्यूक जो टॉमी का नाजायज़ बेटा होता है वो यहाँ का इंचार्ज होता है, उसे सब पता चल जाता है, इसलिए वो जिमी को मारता है बहुत बुरी तरह से। फिर बाद में वो फिन के हाथ में एक गन देता है और कहता है कि आर्थर ने कहा है कि अगर तुमने जिमी को नहीं मारा तो तुम Peaky blinders का हिस्सा नहीं रहोगे। खैर, ये सब बात सुनकर फिन गन तो हाथ में ले लेता है, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं होती जिमी को मारने के लिए। जब वो देखता है, जब ड्यूक देखता है कि फिन जिमी को नहीं मार पाता तो ड्यूक खुद ही गन हाथ में लेकर जिमी को मार देता है। और जिमी को मारने के बाद वो फिन से कहता है कि आर्थर ने कहा था अगर तुम इसे नहीं मार पाओगे तुम Peaky blinders का हिस्सा नहीं हो, इसलिए आज से तुम Peaky blinders की फैमिली में नहीं हो। ये सब बात सुनकर फिन को गुस्सा आता है, लेकिन फिन के हाथ में कुछ नहीं तो वो कुछ नहीं बोल पाता, क्योंकि यह आर्थर का फैसला होता है और फिन वहाँ से चला जाता है। और वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि आर्थर अकेले अपने पब में बैठा दारू पी रहा होता है। तभी वहाँ पर आईआरए के लोग आ जाते हैं आर्थर को मारने के लिए।
उन्हें लगता है कि इस पब में आर्थर अकेला है, इसलिए ये लोग अपने बंदों के साथ इस पब में चले जाते हैं आर्थर को मारने के लिए। लेकिन इनका प्लान उल्टा पड़ जाता है। आर्थर असल में यहाँ पर बैठा इन लोगों का इंतज़ार कर रहा होता है और जैसे ये लोग अंदर जाते हैं, आर्थर अंकल चार्ली के साथ मिलकर इन लोगों को पर गन तान देता है और इन लोगों को मारने के लिए रोड पर लेकर आता है। लेकिन रोड पर जब ये लोग आते हैं तो आरआई का एक बंदा वहाँ पर रोड के बाहर दूसरी तरफ पहले से इंतज़ार कर रहा होता है स्नाइपर लेके, वो आर्थर को गोली मार देता है, लेकिन गोली आर्थर के हाथ पर लगती है, इसलिए आर्थर की जान नहीं जाती। फिर थोड़ी देर के लिए आरआई और आर्थर इन लोगों के बीच में हाइड एंड सीक होता है, लेकिन एट दी एंड आर्थर ये इन लोगों के बीच में जीत जाता है और आर्थर आरआई की लीडर को गोली से मार देता है। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि ये यही संस्था होती है जिन्होंने टॉमी और आर्थर की आंट पॉली को मरवाया था और फाइनली आर्थर अपनी आंट पॉली का बदला ले लेता है इनकी लीडर को मारकर। मीनवाइल टॉमी वहां दूसरी तरफ प्लेन से जाता है माइकल से मिलने के लिए, अपनी डील पूरी करने के लिए, लेकिन उसे ये नहीं पता होता है कि माइकल इसकी मौत की प्लानिंग कर रहा है ऑलरेडी। वहां पर माइकल अपने आदमियों के साथ टॉमी को मारने की पूरी प्लानिंग बनाता है। वह उसे गोली से नहीं मारना चाहता, बल्कि वह उसे बॉम्ब से उड़ाना चाहता था। इसलिए माइकल एक बैग में एक टाइम बॉम्ब लेकर आता है और उस बॉम्ब को एक कार में फिट कर देता है। दोस्तों ये वही कार होती है जिसमें जब टॉमी आएगा तो टॉमी इस कार में बैठेगा और बम फट जाएगा और टॉमी की जान चली जाएगी। यही पूरी माइकल की प्लानिंग होती है। फिर हम देखते हैं कि टॉमी जब वहां पर आ जाता है, टॉमी उस बार में माइकल और उसके आदमियों के साथ थोड़ी दारू पीता है। फिर बाद में माइकल बड़े ही चालाकी के साथ टॉमी को उस कार में बिठा देता है। टॉमी को उस कार में बिठाने के बाद माइकल खुद सिगरेट का बहाना मारकर वापस से पब में आ जाता है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर दो कार होती है, एक कार जिसमें टॉमी बैठा होता है और जिसमें बम होता है, और इसी के ठीक पीछे एक कार होती है जिसमें माइकल के आदमी होते हैं जो टॉमी पर नज़र रख रहे होते हैं। फिर हम देखते हैं कि माइकल पब में बैठा दारू पी रहा होता है, असल में वो बम फटने का इंतज़ार कर रहा होता है। फिर हम देखते हैं थोड़ी देर के बाद बम फट जाता है और दोस्तों जब बम फट जाता है तो माइकल बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। उसे लगता है कि उसने अपनी मॉम के मर्डरर का बदला ले लिया है। उसे लगता है कि टॉमी की वजह से उसकी मॉम मर चुकी है और उसने बम फोड़ कर टॉमी की जान ले ली है और वो बहुत खुश होता है। और जब वो बाहर आता है वो देखता है कि असल में टॉमी की गाड़ी बम से नहीं फूटी है, बल्कि टॉमी के पीछे जो माइकल के ही आदमी लोग अपनी गाड़ी में बैठे थे उस गाड़ी का बम फूटा है। अब ये सब देख के माइकल को समझ में नहीं होता, नहीं आता कि एक्चुअली में यहाँ हुआ क्या है। तब टॉमी बताता है कि जॉनी जो टॉमी का आदमी है उसने ये सब देखा था और उसने ये बम पूरा एक्सचेंज कर दिया था, यानी जॉनी ने टॉमी की गाड़ी में से बम निकाल कर माइकल के ही आदमियों की गाड़ी में फिट कर दिया था।
फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर टॉमी अपनी गन निकालकर माइकल को गोली मार देता है और माइकल की जान चली जाती है। माइकल को मारने के बाद टॉमी पब में आकर बैठता है, तभी पब में एंट्री होती है एल्फी की। दोस्तों, एल्फी का इस सीज़न में दूसरी बार इंट्रोड्यूस किया गया है। यहाँ पर टॉमी और एल्फी के बीच में बातें होती है। दो दोस्त वापस से बहुत टाइम के बाद मिलते हैं। इन दोनों के बीच में थोड़ी फनी और थोड़ी सरकेज़म वाली बातें होती है। फिर हमें पता चलता है कि टॉमी और एल्फी दोनों मिलकर काम करते हैं और दोनों जाते हैं अपनी डील पूरी करने के लिए। खैर, वहाँ पर हमें अगले सीन में लेकर जाया जाता है, जहाँ हम जानते थे कि टॉमी को ट्यूबरक्लोमा नाम की एक बीमारी है और टॉमी सिर्फ डेढ़ साल यानी कुछ ही टाइम का मेहमान है, इसलिए टॉमी कुछ अच्छे काम करना चाहता था मरने से पहले। इसलिए टॉमी अपना महल डायनामाइट से उड़ा देता है, क्योंकि यहाँ पर टॉमी मजदूरों यानी गरीब लोगों के लिए घर बनाना चाहता था। फिर टॉमी अपना घर उड़ाकर एक फैमिली मीटिंग बुलाता है। असल में ये एक फेयरवेल मीटिंग होती है, क्योंकि टॉमी ये जगह छोड़कर हमेशा के लिए जाना चाहता था, इसलिए ये अपने लोगों को बुलाता है उनसे आखिरी बार मुलाकात करने के लिए। इस मीटिंग में टॉमी अपनी एक आखिरी स्पीच देता है, जहां वो कहता है, वो अपनी बहन एडा से कहता है कि जब मैं यहाँ से चले जाऊँगा तो तुम यहाँ की नई लीडर बनोगी, क्योंकि तुम एक असली पॉलिटिशियन हो। फिर बाद में एडा से बात करके वो लिंडा से बात करता है, कहता है कि मेरे जाने के बाद तुम मेरे भाई आर्थर का ख्याल रखना। फिर टॉमी ये सब बात कर रहा होता है तो एडा को उसके ऊपर शक होता है। एडा कहती है कि तुम कितने टाइम के लिए यहाँ से जा रहे हो, लेकिन टॉमी इसके इस सवाल का जवाब नहीं देता। तो एडा समझ जाती है शायद कुछ गड़बड़ है। तो एडा टॉमी से बार बार पूछती है कि क्या हुआ है, मुझे बताओ, तुम कहाँ जा रहे हो और तुम कितने टाइम में वापस आओगे। लेकिन टॉमी अपनी बहन के सवालों का जवाब नहीं देता और वो चुपचाप वहाँ से बैठ कर वहाँ से चला जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें एक महीने के बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां टॉमी पहाड़ों में अकेले बैठा होता है और बड़े ही स्टाइल के साथ वो सिगरेट पीता है और अपनी गन रिलोड करता है। अपनी गन रिलोड करने के बाद टॉमी खुद को उड़ाने ही वाला होता है, तभी देखता है कि टॉमी की बेटी रूबी वहां पर आती है, टॉमी से बात करती है। असल में ये टॉमी का वहम होता है, उसे अपनी बीवी से अपनी बेटी सिर्फ इमेजिन एक इमेजिन की तरह दिखाई देती है। जब रूबी वहाँ पर आती है तो वो अपने फादर को देखकर कहती है कि आप ये सब क्या कर रहे हो, आप असल में बीमार उमार कुछ नहीं हो, आप एकदम ठीक हो। अपनी बेटी की यह बात सुनकर टॉमी को समझ में नहीं आता कि उसने ये कहा क्या है। जब टॉमी होश में आता है तो टॉमी देखता है कि वहाँ पर एक न्यूज़पेपर पड़ा हुआ है। टॉमी जब न्यूज़पेपर उठा के देखता है तो देखता है कि उसके अंदर एक फ़ोटो छपा हुआ है। असल में यह फ़ोटो मोजली और डायना की शादी का फ़ोटो था। टॉमी जब उस फ़ोटो को गौर से देखता है तो वहाँ पर एक और बंदा भी खड़ा होता है। असल में ये बंदा कोई और नहीं बल्कि वो वही डॉक्टर होता है जो टॉमी का इलाज करता है और कहता है कि टॉमी की मौत होने वाली है, टॉमी को ट्यूबरक्लोमा नाम की एक बीमारी है। तो टॉमी समझ जाता है कि ये डॉक्टर मोजली का ही आदमी और मोजली ने शायद इस डॉक्टर को भेजा है टॉमी के बारे में ऐसी ऐसी झूठी बीमारी बनाने के लिए। फिर बाद में हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि टॉमी जाता है उस डॉक्टर के पास और गन की नोक पर उस डॉक्टर से उगलवाता है और वो डॉक्टर टॉमी की गन देखकर पूरी बात उगल देता है, कहता है कि हाँ तुम सही सही कह रहे हो, मैंने तुमसे झूठ बोला है, मैंने सिर्फ तुम्हारे दिमाग में एक नकली बीमारी ईजाद कर दी है ताकि तुम इस बीमारी के बारे में सोच सोच कर हकीकत में बीमार पड़ जाओ और तुम मर जाओ। तो टॉमी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन टॉमी उस डॉक्टर को नहीं मारता, सिर्फ उसे डरा कर छोड़ देता है। और दोस्तों टॉमी वापस पहाड़ पर आता है और मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। असल में ये एपिसोड नहीं ख़त्म हुआ, ये पूरा सीरीज़, पूरा सीज़न, पूरा Peaky blinders ख़त्म हुआ है। अब यहाँ से कोई भी नया Peaky blinders का शो नहीं आने वाला है। लेकिन आप लोगों को बता दूं कि नेटफ्लिक्स प्लानिंग कर रहा है Peaky blinders की एक फिल्म लाने का अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। यहाँ मतलब शो तो नहीं आएगा, लेकिन Peaky blinders की एक फिल्म आ सकती है नेटफ्लिक्स के ऊपर। दोस्तों ये था पूरा वीडियो, ये था पूरा एपिसोड सिक्स का एक्सप्लेनेशन। यहाँ पर Peaky blinders पूरी तरह से ख़त्म हो गया। दोस्तों ये एक्सप्लेनेशन आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। और दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, अलविदा।